जाना चाहेंगे, भोपाल की बात की जाए, लगातार आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, लॉकडाउन भी लगा हुआ है और जिस तरह से जो संक्रमितों का आंकड़ा है बढ़ता ही जा रहा है, लेकिन रिकवरी रेट भी कहा जाए, जितने भी मरीज रिकवर हुए हैं उनके भी अच्छे खासे आंकड़े सामने आए हैं। क्या जानकारी है कोरोना को लेकर?
अब बिल्कुल शुभांगी, देखिए ये बात तो सही है कि राजधानी भोपाल समेत पूरे मध्य प्रदेश में लगातार कोविड 19 का जो संक्रमण है वो बढ़ता जा रहा है। भोपाल में रोजाना 1700 के करीब मामले सामने आ रहे हैं। अगर पीछे 24 घंटे की बात की जाए तो 1700 नए केसेस सामने आए हैं। लेकिन दूसरी तरफ अच्छी बात यह भी है जिसका आप जिक्र कर रही थी कि जो लोग रिकवर हो रहे हैं, यानी कि जो लोग ठीक हो रहे हैं, उनकी संख्या में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। भोपाल में अगर बात करें तो कल 1609 लोगों जो हैं वो कोरोना से जंग जीतकर घर वापस लौटे हैं। अब उन्हें होम क्वारंटाइन पीरियड में रहना होगा। और इसके अलावा अगर हम पूरे प्रदेश के फिगर देखें तो 9035 लोगों को कोविड 19 से जो ठीक हुए हैं उनको डिस्चार्ज किया गया है। तो कहीं ना कहीं रिकवरी रेट में भी बढ़ोतरी हुई है, लेकिन इससे चिंताएँ समाप्त नहीं होती। अभी हमें बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। शासन प्रशासन का जो अमला है वो ज़मीनी स्तर पर मुस्तैद है, बहुत बेहतर व्यवस्थाओं को करने की कोशिश की जा रही है। हालाँकि अब भी मध्य प्रदेश के अलग-अलग क्षेत्रों से ऑक्सीजन की कमी की बात हो, रेमडेसिविर की कमी की बात हो, ये तमाम सारी जो खबरें हैं वो आ रही हैं। लेकिन उम्मीद यही है शुभांगी के आने वाले समय में ये तमाम जो किल्लतें हैं ये दूर होंगी और लोगों को समुचित इलाज मिल सकेगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंत्रियों को अब अलग-अलग जिम्मेदारियां दे दी गई हैं। किसी मंत्री के पास बेड बढ़ाने की जिम्मेदारी है, रेमडेसिविर की उपलब्धता की जिम्मेदारी है, किस तरीके से प्रदेश की जनता का इम्यूनिटी बूस्ट किया जाए ताकि वो संक्रमण का शिकार ही ना हो पाए, इस तरीके की जो अलग-अलग जिम्मेदारी है कोविड संक्रमण को रोकने के लिए वो दी गई हैं। कलेक्टर्स को साफ आदेश हैं कि आप अपने जिले में युद्ध स्तर पर प्रयास कीजिए कोविड के संक्रमण को रोकने के लिए। जो कोविड की ग्रोथ रेट है उसमें कमी आनी ही चाहिए। तो उम्मीद यही है कि इतना रिस्ट्रिक्शन है, लॉकडाउन है, जनता कर्फ्यू का पालन कराया जा रहा है, तो ये जो संक्रमण है इसकी चेन ब्रेक होगी और आने वाले समय में कोविड का जो ग्रोथ रेट है वो ज़रूर कम होगा और एक बार फिर हम back back to new normal हो पाएंगे। शुभांगी।
बिल्कुल वासु, आप बने रहिए हमारे साथ। ग्वालियर की बात करें तो 30 तारीख तक यहाँ कोरोना कर्फ्यू बढ़ा दिया गया है। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए 9 दिन के लिए कोरोना कर्फ्यू बढ़ाया गया। कर्फ्यू में होने वाली शादी समारोह में 50 सदस्यों की अनुमति दी गई। वहीं एसडीएम को शादी समारोह की सूचना देना अनिवार्य होगा। सुबह 7 बजे से दोपहर 12 बजे तक जितनी भी दुकानें हैं किराना की वो खोली जाएंगी। वहीं रात 9 बजे से सुबह 4 बजे तक लक्ष्मीगंज और पुरानी छावनी स्थित फल मंडी को भी खोला जाएगा। तो एक तरह से कहा जाए संक्रमितों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है और कोरोना कर्फ्यू भी अब ग्वालियर में बढ़ा दिया गया है। तो रुक कर लेते हैं, हमारे संवाददाता प्रहलाद सेन लाइव जुड़े हुए हैं ग्वालियर से। प्रहलाद, आपसे जानना चाहेंगे, अगर कर्फ्यू की बात की जाए तो इसे 30 तारीख तक बढ़ा दिया गया है, साथ ही अगर कोरोना के आंकड़ों पर नजर डाली जाए तो 1213 नए संक्रमित मिले हैं। क्या जानकारी है कोरोना पर?
हाँ बिल्कुल सुभागी, जिस तरीके से मरीज लगातार मिल रहे हैं, 1219 कल नए मरीज मिले, 31 लोगों ने 24 घंटे में अपनी जान गंवाई है। जो संक्रमण की जो दर है वो ग्वालियर में 33 फीसदी बनी हुई है, तो उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरीके से हालात बेकाबू हैं और इन्हें काबू करने के लिए ही कर्फ्यू की जो अवधि है वो 30 अप्रैल तक कर दी गई है। 30 अप्रैल की सुबह तक फिलहाल ये जो कर्फ्यू है वो लागू रहेगा। लेकिन हम बात करें तो यहाँ आवश्यक सेवाओं में कुछ ढील दी गई है। लक्ष्मीगंज स्थित सब्जी मंडी है, उसे रात 9 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक खोला जाएगा। वहीं पुरानी छावनी में जो फल मंडी है वहाँ पर भी यही समय निर्धारित किया गया है। इसके अलावा जो शादी समारोह होने हैं, यानी आज से शादी समारोह शुरू हो जाएंगे, तो इसको लेकर भी काफ़ी बंदिशें हैं। 50 आदमी की संख्या सिर्फ रह सकती है, जिसमें वर वधु दोनों तरफ से संख्या निर्धारित है। इसकी अनुमति बाकायदा इलाके के एसडीएम से लेनी होगी। तो ये तमाम सारी बंदिशें हैं, लेकिन तमाम प्रयास किए जा रहे हैं, बावजूद हालात बहुत ज़्यादा बदतर नज़र आ रहे हैं, क्योंकि जो एकमात्र हॉस्पिटल है सुपर स्पेशलिटी, वहाँ उत्तर प्रदेश के भी मरीज हैं, ग्वालियर चंबल अंचल के भी मरीज हैं। यही वजह है कि कैजुअल्टी बहुत ज़्यादा हो रही हैं। तो ये सब बेहद चिंता का विषय बना हुआ है। कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं है, कोई पैरेलल ऐसा हॉस्पिटल नहीं है जो संक्रमित मरीजों को बेहतर उपचार दे सके। हालांकि ऑक्सीजन की कल दो टैंकर आए हैं, इसलिए ऑक्सीजन की जो पर्याप्त मात्रा में जो उपलब्धता है वो सुनिश्चित हो चुकी है। अन्य जो अन्य अस्पताल हैं वहाँ पर भी आसपास की फैक्ट्रियों से ऑक्सीजन की सप्लाई सुचारू रूप से की जा रही है, ताकि कोई भी ऐसी अप्रिय घटना ना हो जो अन्य जगह से जैसी खबरें मिल रही हैं। तो निश्चित तौर पर एक संकट की घड़ी है और तमाम विकल्प तलाशे जा रहे हैं और उसी विकल्प का नतीजा है कि कर्फ्यू की अवधि को बढ़ाया गया है। हालांकि ये शुभांगी आपको बता दें कि कर्फ्यू को लेकर जो क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक कल आयोजित की गई थी, उसमें कांग्रेस ने बाइकआउट कर दिया। उनका कहना था कि पब्लिक को तमाम समस्याएं हैं, बहुत सारी दिक्कतें हैं, आप हमारी सुनवाई नहीं कर रहे। तो ये सब भी अभी राजनीतिक हलकों में भी तमाम विचारों में जो है वो अलग-अलग राय रखते हैं, लेकिन फिलहाल प्रशासन को प्रथम दृष्टया जी।
बिल्कुल प्रहलाद। जी प्रहलाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। वासु, आपका भी धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए। तो मध्य प्रदेश में बढ़ते संक्रमण के बीच अगर ग्वालियर की बात की जाए तो यहाँ 9 दिन का कर्फ्यू बढ़ा दिया गया है और अब संक्रमितों का आंकड़ा भी लगातार बढ़ता जा रहा है। संकट की घड़ी है, लेकिन इसमें कई उपाय सरकार द्वारा किए जा रहे हैं, जिसके चलते कोरोना कर्फ्यू बढ़ाया गया।